हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education. यदि आप CONSTIPATION के लिए, कब्ज़ के लिए कोई दवाई लेते हैं, केमिस्ट से पूछकर, टीवी में प्रचार देखकर या किसी के रिकमेंडेशन से, और बहुत स्ट्रॉन्ग दवाइयाँ लेते हैं, तो आप अपनी इंटेस्टाइन को डैमेज कर रहे हैं, आप अपनी इंटेस्टाइन को सेंसिटिव बना रहे हैं, कमज़ोर बना रहे हैं। इससे फ्यूचर में आपको आईबीएस हो सकता है, आपको अल्सर हो सकता है, इंटेस्टाइन में परफोरेशन हो सकता है, ब्लीडिंग हो सकती है और आपको कंटिन्यूसली लोअर एब्डोमेन में पेन बना रहेगा, आपको दर्द होगा, आपको गैस बनेगी, आपको परफोरेशन होगा, आपको वेट गेन नहीं कर पाएंगे, आपका बीपी लो रहेगा, आपको एनर्जी नहीं होगी। सो यदि आप ये गलती करते हैं और कर रहे हैं तो इमीडिएटली इसको स्टॉप करें। CONSTIPATION की, कब्ज़ की ऑन काउंटर दवाइयाँ या किसी के पर्सनल रिकमेंडेशन से ली हुई दवाइयाँ वो आपको नुकसान देंगी और वो बहुत ज़्यादा नुकसान देंगी। तो अब हम इसको ये समझने की कोशिश करते हैं कि भाई क्या फैक्ट है, ऐसा क्यों होता है। जितनी भी कॉन्स्टिपेशंस की दवाइयाँ आती हैं लिक्विड फॉर्म में या पाउडर फॉर्म में, यदि आप उसको देखें तो जनरली देखा ये जाता है कि दो तीन दिन तक जब किसी इंसान को stool पास नहीं होता है तो वो लोग क्या करते हैं कि कोई ना कोई स्ट्रॉन्ग laxative वो ले लेते हैं, जैसे कायम चूर्ण वो ले सकते हैं या फिर जो और दूसरे चूर्ण बाज़ार में अवेलेबल हैं जिसमें कि बहुत स्ट्रॉन्ग सॉल्ट होता है और बहुत सारे स्ट्रॉन्ग ऐसे कंटेंट होते हैं कि जो आपके इंटेस्टाइन में जो भी जमावड़ा है या जो भी कुछ जमा हुआ है, हार्ड है, उसको डिज़ोल्व करके बाहर निकाल देते हैं। लेकिन आप ये देखेंगे कि वो CONSTIPATION की दवाई लेने के बाद कभी भी आपको नॉर्मल stool पास नहीं होता है। आप एक बार stool पास नहीं करते हैं। वो दवाई लेने से एक तो आपका stool जो है वो बहुत ही लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा, दूसरा आपका जो stool है वो दो से तीन बार पास होगा, तीसरा आपको stool पास करने के बाद वीकनेस लगेगी, आपको एनर्जी कम लगेगी। इसका मतलब ये हुआ दूसरे टर्म्स में कि जो इंटेस्टाइन के अंदर जो न्यूट्रिशन था, जो विटामिन्स थे, जो प्रोटीन था, जो कार्बोहाइड्रेट था, जिसको अल्टीमेटली हमारी बॉडी में मिलना था, बॉडी को प्रिजर्व करने के लिए न्यूट्रिशन को डिस्ट्रीब्यूट होना था, एब्जॉर्प्शन होना था, वो सब कुछ नहीं हुआ और CONSTIPATION की दवाई ने वो सब कुछ फ्लैश आउट कर दिया। तो हार्ड CONSTIPATION की दवाई लेने से लोगों में खून की कमी, लोगों में आपने देखा होगा की और विटामिन बी ट्वेल्व और डी की डेफिशिएंसी प्लस मिनरल की डेफिशिएंसी बहुत कॉमनली रिपोर्ट होती है और वो लोग डे टू डे लाइफ में उस डेफिशिएंसी के साथ एक एंजाइटी, डिप्रेशन, फंक्शनल वीकनेस ये सब महसूस करते हैं। तो ये एक पार्ट है। अब मैं एक दूसरे पार्ट पे आता हूँ कि कॉन्स्टिपेशन के लिए कायम चूर्ण ये जो दूसरे चूर्ण हैं जो आप ऐड देखते हैं या देखते हैं जिनसे कि बहुत जल्दी इफ़ेक्ट आता है, यानी आप वो दवाई लेते हैं, वो पाउडर लेते हैं और कुछ घंटे बाद देखते हैं कि आपका पेट बिल्कुल क्लीन हो गया है। यदि इस तरह का कुछ आपका पाउडर या चूर्ण या दवाई इस तरह का कुछ करती है और आपको दो से तीन बार स्टूल पास होता है तो ये दवाई आपके लिए डेंजरस है, ये पॉइजन है, ये आपके इंटेस्टाइन को स्लोली डैमेज कर देगी, तो आप इसको बंद करिए। कॉन्स्टिपेशन की दवाइयाँ जितना आप अवॉइड करें उतना बढ़िया है। कॉन्स्टिपेशन को नेचुरली आप डील करने की कोशिश करिए। कॉन्स्टिपेशन को डील करने के लिए आप ईसबगोल हस्क शामिल कर सकते हैं, खिचड़ी दलिया आप खा सकते हैं, जीरा पानी आप पी सकते हैं, हींग का पानी आप पी सकते हैं और आप फाइबर अपनी आ, उसमें डाइट में शामिल कर सकते हैं। तीसरा, यदि फिर भी आपको कॉन्स्टिपेशन बना रहता है तो लैक्टुलोज एक सिरप है, वो आप ले सकते हैं, उससे उस तरह की कोई हानि नहीं होती है। दूसरा, जो फाइबर डाइट है, फाइबर फॉर्म ऑफ डाइट है जो कि मेडिसिन के रूप में केमिस्ट पे मिलता है, वो आप ले सकते हैं। फाइबर डाइट से आपको उतना नुकसान नहीं होगा, दैट इज़ ए नेचुरल, वो एब्जॉर्ब नहीं होता है और विदाउट एब्जॉर्प्शन जो भी गंदगी, जो भी जमावड़ा, जो कॉन्स्टिपेशन आपके इंटेस्टाइन के अंदर होता है वो उसको सब कुछ डिज़ोल्व करके बाहर भी निकाल देता है। दूसरा, अब कॉन्स्टिपेशन की जो समस्या है उसको हमें दूसरे तरीके से भी समझना होगा। नेचुरल जो मेडिसिन है कॉन्स्टिपेशन की आयुर्वेदिक, वो त्रिफला है। त्रिफला से ज़्यादा अच्छा मेडिसिन कुछ भी नहीं है पेट के लिए। त्रिफला पेट के लिए अमृत है, वो पाउडर फॉर्म में भी अवेलेबल है और टैबलेट फॉर्म में भी अवेलेबल है। तो आप एक चम्मच त्रिफला गर्म पानी से रात को उसका सेवन कर सकते हैं या two to four tablets in a day आप गर्म पानी से ले सकते हैं। टैबलेट झंडू कंपनी का मिल जाएगा आपको, जो कि बहुत ही रीजनेबल चीपर प्राइस पे है एंड बहुत ही नेचुरल है। दूसरा, ईसबगोल आप शामिल कर सकते हैं। तीसरा, जो डाइटरी पार्ट है, डाइटरी पार्ट में आप साग खाएं, मूली की भुजिया खाएं, एप्पल खाएं आप, और आप योगर्ट शामिल करें, आप कर्ड शामिल करें, कोकोनट वाटर शामिल करें, तो ये सब चीज़ें आपको फ़ायदा देंगी। मल्टीग्रेन दलिया खाएं और मल्टीग्रेन ही आटा खाएं, तो ये सब आपको हेल्प करेगा। आठ से दस गिलास पानी पिएं और यदि और ज़्यादा किसी को कॉन्स्टिपेशन की समस्या है तो वो आंवला और गाजर का जो जूस है वो अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। 200 hundred M L juice of कैरेट, चुकंदर एंड द आंवला, और या फिर आप लौकी का जूस भी पी सकते हैं। ये सब आपको CONSTIPATION को नेचुरली रिलीव करने में मदद करेगा। सो ये एक नेचुरल पार्ट है, but I just make a clear notes कि CONSTIPATION की ऑन काउंटर मेडिसिन्स लाइक आपका जो uh, कायम चूर्ण है या क्रेमाफिन प्लस है या फिर आप दूसरे जो सत्यम चूर्ण है या और भी दूसरी बहुत सारी दवाइयाँ हैं कि जो ऑन काउंटर पुश की जाती हैं, आप वो दवाई ना लें। कोई भी दवाई आप CONSTIPATION की लेते हैं तो आप अपने फिजिशियन से कंसल्ट करें, अपनी प्रॉब्लम को डिस्कस करें, क्योंकि एक CONSTIPATION की दवाई सबके लिए नहीं हो सकती। ये सब आपको ध्यान रखना होगा। वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इफ़ हैव एनी क्वेरीज तो राइट टू अस। यदि आप हमसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सएप मैसेज करें। Thank you very much and take care yourself.